धर्तिपूर्ट नीता जी मुलायम सिंग यादो की समारवादी पार्टी के निवर्तमान परदेश सचीव डॉक्टर जितेंद्र यादरों से घनेश्ट रिस्ते दें चौबिस नौबर 2022 को डॉक्टर जितेंद्र यादरों और डॉक्टर अनीता रंजन के विवास समारों में पहुँचकर नेता जी ने आसिरवाद दिया था नई नवेली दुलहन बनी डॉक्टर अनीता रंजन को आसिरवाद के रूप में एक लिफाफा भी पकड़ाया गया था सोंबार को नेता जी के निधन से डॉक्टर जितेंद्र यादरों दुखी हैं और कहते हैं कि उन्होंने अपना अभिभावत खो दिया सिक्षा महर्से की संग्या से विहोसित बाबुत सिंग यादर दधुर जी के परिवार से नेता जी के घरेलू संबन थे मांगलिक कारिक्रमों में नेता जी का आसिरवाद परिवार को प्राप्त होता रहता था 24 नॉमबर 2022 को डॉक्टर जीतिन रियादर और डॉक्टर अनीता रंजन के विवास समारों के साक्षी मुलायन सिंग यादर भी बने थे उन्होंने स्टेज पर जाकर वरवधु को अपना सुभाशिष प्रतान के नेता जी ने इत समारों में काफी वक्ट दिया था और डॉक्टर अनीता रंजन के भाई राजिस रंजन उर्फ पक्पु यादर से राजमितिक बारता भी की थी उसके बाद भी कई बार मुलायन सिंग यादर डॉक्टर जितिन यादर और उनकी परिवार से मिले सोमबार को नेता जी के निधन के बार डॉक्टर जितिन रियादो ने गहरा दुख फ्यक्त किया है उन्होंने कहा उनका होना ही समाजवादियों में विश्वास और जोस भरता था वे अपनी बातों से समाजवादी पार्टी के कारिकरताओं में जोस भरते थे आज ऐसा परतीत होता है मेरे सिर से अभिभावक का साया उढ़े गया मैं नेता जी के अफसान में दुखी हूँ, मरमाहाथ हूँ, उन्होंने कहा विवाद्सों में पहलवान थे इतने दिनों तक उन्होंने मौद से दो-दो हाथ की डॉक्टर जितेंद यादो ने कहा उनके साथ विदाय पल में कभी नहीं भूल पाऊंगा इस वर पुझनिये नेता जी के आत्मा के उस्री चर्णों में अस्थान दे और परवत समान पीरा से उभरने की सक्ति प्रदान करे देश के लिए यह अपुर्णिये छती है